नमस्कार दोस्तों, Sports Engineer में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम Physical education के रिवीजन की दूसरी क्लास लेकर आए हैं। पहली क्लास आपने देख ली होगी, जिसमें कि हमने हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन आंसर्स का रिवीजन किया था। उसमें मैंने आपको बोला था कि अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है, ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है, तो आप कमेंट्स में मुझे बताइए और लाइक करके आप बता सकते हैं कि आपको इस सीरीज को कंटिन्यू रखना है। तो आपने उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में इस सीरीज को कंटिन्यू करने के लिए भी बोला और इसके साथ साथ लाइक के माध्यम से मैंने बोला था अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए। तो आपने वीडियो को लाइक भी किया है, तो इसका मतलब समझ में आ गया कि आपको इस सीरीज को और देखना है। तो अब हम इस सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे, Physical education के सभी टॉपिक्स को धीरे धीरे हम कवर करते जाएंगे। वीडियो शुरू करते हैं। तरीका आपको पता ही होगा, क्वेश्चन आपके सामने है, वीडियो पॉज करके आप इन क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो, या फिर अगर आपको इन क्वेश्चंस का आंसर नहीं आता है तो वीडियो को आप चलने दीजिए। वीडियो थोड़ी सी फास्ट रहेगी क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं, एक्सप्लेनेशन इसमें हम बिल्कुल नहीं करेंगे। पहला क्वेश्चन है, प्राचीन विश्वविद्यालयों जैसे कि तक्षशिला और नालंदा में लोकप्रिय और जोरदार अभ्यास वाली खेल गतिविधियों को नाम दें। इसमें हमसे पूछा है कि तक्षशिला और नालंदा विश्वविद्यालय जो हमारे पुराने समय में थे उनमें कौन कौन सी खेल गतिविधियां होती थी। तो उनमें थी स्विमिंग, फेंसिंग, आर्चरी और रेसलिंग, तैराकी, तलवारबाजी, तीरंदाजी और कुश्ती। ये मेनली चार इवेंट्स पुराने समय में हमारे विश्वविद्यालयों में आयोजित करवाए जाते थे। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका में बीसवीं शताब्दी ने एक नए युग की शुरुआत का प्रतीक था। बीसवीं शताब्दी में अमेरिका में एक नए युग की शुरुआत हुई, उसका प्रतीक क्या था? शारीरिक फिटनेस, फिजिकल फिटनेस उसका प्रतीक था, यह आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, प्राचीन ग्रीकों ने अपनी शिक्षा को पूर्ण माना और इसमें निम्न शामिल थे। तो इसमें क्या शामिल था? नैतिकता, सौंदर्य शास्त्र, गणित और एथलेटिक्स। प्राचीन ग्रीक ने इन चार चीजों को अपनी शिक्षा में जोड़ने के बाद उस शिक्षा को कंप्लीट माना था। नेक्स्ट है, सात साल की उम्र में युवा एथेनियन लड़कों ने पेलेस्ट्रा में प्रवेश किया, जो एक लोकप्रिय था। पेलेस्ट्रा के बारे में पूछा है कि वो क्या था। राइट आंसर है कुश्ती स्कूल। रेसलिंग स्कूल का नाम था पेलेस्ट्रा, जो कि कहाँ थी? एथेंस के अंदर। नेक्स्ट है, ग्रीक इतिहास के बाद के एथेनियन काल की सबसे उत्कृष्ट विशेषता थी, तो वो कौन सी थी? बौद्धिकता, इंटेलिजेंस थी लेटर एथेनियन पीरियड की। नेक्स्ट है, लोक विद्यालय शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति लाने में सहायक थे, तो वो थे डेनमार्क में। डेनमार्क में जो फोक स्कूल्स थे, जिनको कि लोक विद्यालय बोलते हैं हिंदी में, वो Physical education के फील्ड में क्रांति लाने में सहायक थे। नेक्स्ट है, उन दो देशों के नाम बताएं जिन्होंने जिम्नास्टिक को आकार दिया है, जिस तरह से यह आज प्रचलित हैं। तो वो दो देश हैं नॉर्वे और स्वीडन। इन दोनों देशों ने जिम्नास्टिक को आकार दिया है। नेक्स्ट है, एक व्यक्तिगत एथलीट या टीम को किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए एक साथ दो निकायों में से किसके संरक्षण की आवश्यकता होती है? तो वो होती है भारतीय ओलंपिक संघ और संबंधित राष्ट्रीय खेल महासंघ। इन दोनों निकायों की आवश्यकता होती है किसी भी व्यक्तिगत एथलीट को या फिर किसी टीम को अंतर्राष्ट्रीय इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध चीनी यात्री वेन सांग नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने के लिए आए थे, यानी सातवीं शताब्दी में ज्ञान प्राप्त करते हैं। तो वो किसका ज्ञान प्राप्त करते हैं? योग शास्त्र का, योगा साइंस का वो ज्ञान प्राप्त करते हैं सातवीं शताब्दी में। और वो कौन थे? वेन शांग, चीनी यात्री ये थे। कहां पर आए थे? नालंदा विश्वविद्यालय में। नेक्स्ट है, कौन सा यूरोपीय शारीरिक शिक्षा शास्त्री था जिसने सही शारीरिक मुद्रा के विकास पर गंभीरता से ध्यान दिया? पोस्चर पर ध्यान दिया था पर हेनरिक लिंग ने, और ये कहां से थे? यूरोप के। नेक्स्ट है, प्राचीन ओलंपिक खेलों में एक लोकप्रिय युवा खेल जिसे पैंक्रेशन कहा जाता था, ये किसका संयोजन माना जाता है? ये था मुक्केबाजी और कुश्ती का, बॉक्सिंग और रेसलिंग का संयोजन था पैंक्रेशन। नेक्स्ट है, प्राचीन ओलंपिक खेलों में पेंटाथलॉन का गठन करने वाले खेल की स्पर्धाओं का नाम बताएं। पेंटाथलॉन मतलब टोटल पांच इवेंट होंगे, तो ये पांच इवेंट कौन से थे? डिस्कस थ्रो, भाला फेंक, लंबी कूद, रेस और कुश्ती। ये पांच इवेंट थे प्राचीन ओलंपिक में पेंटाथलॉन के अंदर। नेक्स्ट है, 1900 में पेरिस में होने वाले ओलंपिक खेलों में महिला खिलाड़ियों ने पहली बार किन दो स्पर्धाओं में भाग लिया? 1900 में जो पेरिस ओलंपिक हुए थे उनमें कौन से दो इवेंट्स में फीमेल एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया था? तो वो थी टेनिस और गोल्फ में। इन दो इवेंट्स में पार्टिसिपेट किया था वुमेन्स एथलीट ने। नेक्स्ट है, किस वर्ष भारत का राष्ट्रगान पहली बार ओलंपिक में बजाया गया था? तो ये बजा था 1948 में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के पहले अध्यक्ष कौन थे? डेमेट्रियस वेकेलस। प्राचीन ग्रीस में आकाश देवता कौन थे? ज्यूस। नेक्स्ट है, प्रलेखित इतिहास के अनुसार द प्रिंस सिद्धार्थ गौतम यानी गौतम बुद्ध एक निपुण थे। गौतम बुद्ध किसमें निपुण थे? आर्चर, सारथी और हैमर थ्रोअर, इन तीन गेम्स में वो निपुण थे। नेक्स्ट है, 19वीं शताब्दी के अधिकांश पारंपरिक मनोरंजन खेल सिद्धांत काफी हद तक इससे प्रभावित थे। तो वो किससे प्रभावित थे? चार्ल्स डार्विन का अस्तित्व के लिए संघर्ष सिद्धांत, स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस थ्योरी थी चार्ल्स डार्विन की, जो कि 19वीं शताब्दी में दी गई थी। तो उस टाइम पे जो भी मनोरंजन या फिर खेल सिद्धांत थे वो इसी से ही प्रभावित थे। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में एथेनियन शारीरिक शिक्षा तीन प्रमुख बातों पर केंद्रित थी, जैसे सौंदर्य शास्त्र, एथलेटिक्स और बुद्धि। इन तीन पर एथेंस की जो Physical education थी वो केंद्रित थी। नेक्स्ट है, प्राचीन ग्रीस में समुद्र के देवता थे, तो वो कौन थे? पोसाइडन। प्राचीन ग्रीस में एस्केल्पियस थे, वो थे उपचार के देवता। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? विश्वनाथन आनंद। ओलंपिक के छल्ले संकेत देते हैं पांच महाद्वीप के, क्योंकि ओलंपिक में पांच छल्ले होते हैं उसके झंडे के अंदर। नेक्स्ट है, भगवान अपोलो के सम्मान में कौन से खेल आयोजित किए गए थे? तो वो थे पाइथियन। नेक्स्ट है, इतिहास में एक समय स्वीडिश जिम्नास्टिक को स्वीडिश भी कहा जाता था, तो वो कहते थे मोमेंट क्योर। स्वीडिश जिम्नास्टिक को मोमेंट क्योर भी कहते थे। नेक्स्ट है, किसने जीवित शिक्षा गतिविधि के रूप में शारीरिक शिक्षा के लिए दिए गए महत्वपूर्ण सिद्धांतों का योगदान दिया है? तो वो है चार्ल्स डार्विन।
नेक्स्ट है, किस दार्शनिक अवधारणा को भौतिकवाद के रूप में भी जाना जाता है? तो वो है प्रकृतिवाद, जिसको कि इंग्लिश में बोलते हैं नेचुरलिज्म। प्राचीन ओलंपिक खेलों पर किस सम्राट द्वारा प्रतिबंध लगाया गया था? तो वो थे थियोडोसिस। शिक्षा का आदर्शवादी दर्शन समर्थन करता है, वो करता है नैतिक विचार का। रोमन राजा ने अधिकारियों को रिश्वत देकर प्राचीन ओलंपिक में पुरस्कार जीते, वो थे राजा नीरो। इन्होंने अधिकारियों को रिश्वत दी थी पुरस्कार जीतने के लिए। नेक्स्ट है, एक दार्शनिक जो जीवन में सत्य, सौंदर्य और अच्छाई को जानने का प्रयास करता है और साथ ही प्रकृति अपने विविध रूप में एक है, तो ये स्टेटमेंट होता है आदर्शवादी फिलोसॉफी का, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं आइडियलिस्ट। नेक्स्ट है, उन दो गतिविधियों को बताएं जिनके साथ केन एच कूपर का नाम बहुत निकट से जुड़ा है। तो वो गतिविधियां हैं फिटनेस आंदोलन और एरोबिक्स। फिटनेस मूवमेंट्स और एरोबिक्स का संबंध है केन एच कूपर से। नेक्स्ट है, कौन से ओलंपिक में सबसे पहले विजेताओं को स्वर्ण पदक दिए गए थे? तो वो थे 1904 सेंट लुइस में। नेक्स्ट है, ओलंपिक ध्वज को पहली बार कब और कहाँ इस्तेमाल किया गया था? तो वो था 1920 एंटवर्प ओलंपिक में। भारतीय ओलंपिक संघ का गठन वर्ष में किया गया था, वो किया गया था 1927 में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड के अंदर। किस एशियाई देश ने पहले राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की? तो वो देश है मलेशिया। नेक्स्ट है, 2016 में आयोजित ओलंपिक खेलों में निम्नलिखित में से कौन से खेल शामिल किए गए थे? तो 2016 में शामिल किए गए थे रोलर स्पोर्ट और रग्बी यूनियन। भारतीय खेल प्राधिकरण साई का गठन वर्ष है, वो है 1984। उन्नीस सौ चौरासी में साई की स्थापना की गई थी। प्राचीन ओलंपिक में चीटर्स को क्या सजा दी जाती थी? तो उनको कोड़ों से मारा जाता था। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की अवधि क्या है? 16 दिन। नेक्स्ट है, किस वर्ष में प्राचीन ओलंपिक खेलों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था? तो वो है तीन सौ तिरानवे ईस्वी, 393 एडी में प्राचीन ओलंपिक खेलों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। नेक्स्ट है, प्राचीन ग्रीस में अगोग का मतलब था, अगोग किसको बोलते थे? अग्रणी, मार्गदर्शन या फिर प्रशिक्षण, लीडिंग, गाइडिंग या फिर ट्रेनिंग को अगोग बोला जाता था। नेक्स्ट है, प्राचीन ग्रीस में पैलेस्ट्रा किस लिए प्रसिद्ध था? तो पैलेस्ट्रा क्या था? कुश्ती स्कूल था, रेसलिंग स्कूल को ही बोलते थे पैलेस्ट्रा। नेक्स्ट है, डिडस्केलियम किसके लिए प्रसिद्ध था? वो था संगीत के लिए, म्यूजिक के लिए फेमस था डिडस्केलियम। नेक्स्ट है, किसने एथेंस से ज्वलंत मशाल को ओलंपिक खेलों के साइट पर ले जाने की प्रथा शुरू की? तो वो की थी एडोल्फ हिटलर ने। पहली बार शीतकालीन ओलंपिक किस वर्ष आयोजित किए गए थे? वो किए गए थे 1924 पेरिस में। मेडिकल जिम्नास्टिक का प्रणेता कौन था? हिपोक्रेट्स को माना जाता है मेडिकल जिम्नास्टिक का प्रणेता। यूनानियों का मुख्य पेशा क्या था? कृषि, एग्रीकल्चर पे डिपेंड थे यूनानी। नेक्स्ट है, जन्म लेने वाले कमजोर बच्चे को मरने के लिए टिग्रिस पर्वत पर छोड़ा जाता था, तो वो कहां पर छोड़ते थे? स्पार्टा के अंदर। नेक्स्ट है, ग्रीक में एथलीट शब्द का अर्थ है, धन निर्माता, मनी मेकर बोलते हैं ग्रीक में एथलीट को। प्लेटो ने किस खेल में दक्षता अर्जित की? उन्होंने की थी रेसलिंग के अंदर। आधुनिक ओलंपिक के जनक बीपी कोबर्टिन की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में। 1937 में बीपी कोबर्टिन, जिनको आधुनिक ओलंपिक का जनक माना जाता है, उनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट है, ओलंपिक आदर्श वाक्य में साइटस शब्द का अर्थ है, उसका अर्थ है तेज या फिर फास्ट। वह संस्था जो ओलंपिक खेलों में भारतीय टीमों की भागीदारी को नियंत्रित करती है, वो संस्था है IOA, Indian Olympic Association. Olympic तैराकी में भारत ने पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? वो लिया था 1988 में। उन्नीस सौ अट्ठासी का जो ओलंपिक था उसमें ओलंपिक तैराकी में भारत ने सबसे पहले पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट है, किस देश ने पहले विशेष ओलंपिक की मेजबानी की? स्पेशल ओलंपिक की मेजबानी सबसे पहले अमेरिका ने ही की थी। नेक्स्ट है, किसने सबसे पहले विभिन्न व्यायामों को वर्गीकृत किया? एक्सरसाइज को क्लासिफाई किया था अरस्तु ने। पैलेस्ट्रा और डिडस्केलियम कहाँ प्रसिद्ध थे? एथेंस के अंदर। शारीरिक प्रशिक्षण के सिद्धांतों को पहले वर्णित किया गया था, वो अरस्तु के द्वारा ही किया गया था। ओलंपिक में प्रति इवेंट कितने प्रविष्टियों की अनुमति है? मतलब एक इवेंट में एक देश से कितनी एंट्री आ सकती है? तो वो है तीन। नेक्स्ट है, किस वर्ष में अंतरिम ओलंपिक आयोजित किए गए थे? तो वो आयोजित किए गए थे 1906 में। 1906 में अंतरिम ओलंपिक का आयोजन किया गया था, जो कि अभी तक एक बार ही किया गया है। मिट्टी स्नान लोकप्रिय था, वो था एथेंस के अंदर। पहले आधुनिक ओलंपिक में कितने देशों ने भाग लिया? तो चौदह देशों ने भाग लिया था पहले आधुनिक ओलंपिक गेम्स में। नेक्स्ट है, ओलंपिक में हॉकी मैच पहली बार एस्ट्रोटर्फ पर कब आयोजित किए गए थे? तो वो थे 1976 मॉन्ट्रियल के अंदर। उन्नीस सौ छिहत्तर मॉन्ट्रियल ओलंपिक में सबसे पहले ओलंपिक में हॉकी मैच एस्ट्रोटर्फ पर आयोजित किए गए थे। नेक्स्ट है, ओलंपिक आदर्श वाक्य को किसने गढ़ा? तो वो गढ़ा था हेनरी डेडन ने। किस देश ने स्वर्ण युग के रूप में शारीरिक शिक्षा का अनुभव किया? वो किया है प्राचीन ग्रीस ने। स्पार्टन शिक्षा का उद्देश्य उत्पादन करना था, योद्धा उत्पादन करना था। वॉरियर को प्रोड्यूस करते थे स्पार्टन। इलियड और ओडिसी किसके द्वारा लिखित हैं? वो होमर के द्वारा लिखित हैं। नेक्स्ट है, बॉडी ब्यूटीफुल का आदर्श वाक्य था, तो बॉडी ब्यूटीफुल आदर्श वाक्य था यूनानियों का। नेक्स्ट है, शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक के लिए एक मौलिक अधिकार है, इसमें शामिल है यूनेस्को चार्टर। यूनेस्को चार्टर में बोला गया है कि Physical education प्रत्येक नागरिक के लिए एक मौलिक अधिकार के समान है। नेक्स्ट है, कौन ओलंपिक खेलों को बंद घोषित करता है? तो वो करता है आईओसी का अध्यक्ष, president of IOC, International Olympic Committee का जो प्रेसिडेंट है वो ओलंपिक खेलों को बंद घोषित करता है जब उनका समापन हो जाता है। ओलंपिक रिंग के रंगों का सही संयोजन का प्रतिनिधित्व करता है, तो वो है नीला, पीला, काला, हरा और लाल। ब्लू, येलो, ब्लैक, ग्रीन और रेड, ये इनका सही संयोजन है। नेक्स्ट है, किसको ओलंपिक खेलों की मेजबानी प्रदान की जाती है? तो वो प्रदान करते हैं हम शहर को, टू द सिटी.
स्पार्टा के खेल मैदान को क्या कहते थे? प्लेट निस्टस बोलते थे स्पार्टा में खेल मैदान को। रोम में लड़कों को प्रशिक्षण दिया जाता था उनके पिता के द्वारा। प्राचीन समय में तक्षशिला किस लिए प्रसिद्ध था? तो वो था तीरंदाजी प्रशिक्षण के लिए, आर्चरी ट्रेनिंग के लिए तक्षशिला यूनिवर्सिटी फेमस थी। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो नीचे एक लाइक बटन दिया हुआ है, उसको आप यूज कीजिए। यूट्यूब ने उस बटन को दिया ही इसलिए है कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो उसको दबा दीजिए एक बार, बार बार मत दबाना, बस एक बार दबा के उसको छोड़ देना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।